हेलो फ्रेंड्स, Mumma ki Rasoi में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ Chiwda बनाने की रेसिपी। Chiwda, जिसे बहुत से लोग poha namkeen भी कहते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन भी प्रेस कर लीजिए। इससे आपको आगे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Chiwda बनाने के लिए अलग पोहे आते हैं, अगर आपके पास वो हैं तो ठीक, वरना आप नॉर्मल पोहे भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब बाकी की सामग्री भी देख लेते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं कच्चे सिंगदाने। ये नॉर्मल कच्चे सींग हैं जो मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। इसके अलावा हमने कुछ फ्रेश करी लीव्स ली हैं जिन्हें मीठा नीम भी कहते हैं। नारियल को हमने लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है और हमने ली हैं कुछ लाल और हरी मिर्च, आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं। और प्याज को हमने लंबे लंबे पतले पतले टुकड़ों में कट कर लिया है। इस तरीके के कटे हुए प्याज poha namkeen में अच्छे लगते हैं। अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए हमने ली है दो चम्मच सौंफ। इसमें हम मिला लेंगे दो चम्मच सफ़ेद तिल और इसमें ऐड कर लेते हैं दो चम्मच अजवाइन, दो चम्मच इसमें हम मिला लेंगे जीरा। नॉर्मल जो हम घर में खाने वाले चम्मच यूज़ करते हैं उसी से मैं मेजर कर रही हूँ। और इसमें हम मिला देंगे लगभग ढाई तीन चम्मच राई। राई की क्वांटिटी बाकी मसालों से थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे। मैं ले रही हूँ लगभग ढाई चम्मच राई। दो चम्मच साबुत धनिया इसमें डाल देते हैं। बस ये मसाला तैयार है, इसे हम अलग रख देंगे। हमने मुरमुरे लिए हैं, इन्हें हम रोस्ट कर लेंगे। इन्हें क्रिस्पी होने तक हम लो फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम भून लेंगे। मुरमुरे अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं, इन्हें हम अलग रख देते हैं। इसी तरीके से पोहे को मैंने ऑलरेडी रोस्ट कर रखा है। जिस तरीके से हमने मुरमुरों को भूना था वैसे ही पोहे को भी भून लेंगे और मुरमुरे और पोहों को मिला के अलग रख देंगे। अब लिया है हमने थोड़ा सा तेल। देख सकते हैं तेल गर्म हो गया है, इसमें हम करी लीव्स डाल देते हैं और जब तक ये अच्छी करारी हो जाए तब तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। आपको देख के ही पता चल जाएगा जब ये फ्राई हो जाएंगी ये अच्छी कुरकुरी सिकने लग जाएंगी। बस इन्हें हम निकाल लेते हैं और इन्हें हमने जो मुरमुरे और पोहे रोस्ट किए हुए अलग रख रखे हैं उसमें मिला देंगे।
इन्हें मैंने इसमें डाल दिया है। सेम इसी तरीके से अब हम सिंगदानों को भी फ्राई कर लेंगे। सिंगदाने जब अच्छे फ्राई हो जाएंगे तो ये थोड़े से आपको फूले हुए दिखेंगे और साथ ही में इनका छिलका भी फटने लगेगा। बस उसी स्टेज पे हम सिंगदानों को भी ऑयल से बाहर निकाल लेंगे और इसे भी हम पोहे और मुरमुरे में ही मिक्स कर देंगे। तो सिंगदानों को भी मैंने निकाल लिया है। इसी तरीके से अब हम नारियल को भी फ्राई कर लेंगे। नारियल को हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है। ये देखिए अच्छा गोल्डन कलर आ गया है इसमें, इन्हें भी मैंने निकाल लिया है। और अब हमें इसमें प्याज को फ्राई कर लेना है। प्याज को फ्राई करने से पहले मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी ऐड की है ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा देर तक इसमें नहीं रहने देना है, बस जैसे ही गोल्डन कलर आने लगे हम प्याज को इसमें से निकाल लेंगे। जब तक प्याज फ्राई हो मैं मिर्ची को कूट के अलग रख लेती हूँ। और बस प्याज में भी अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। इसी स्टेज पे हम प्याज को इसमें से निकाल लेंगे। तो ये प्याज को भी मैंने इसमें से निकाल लिया है। आप देख सकते हैं अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। ऐसा ही कलर poha namkeen में अच्छा लगता है प्याज का। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस Chiwda बनाने का आधा काम तो हमारा हो चुका है। तो मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसे अलग रख देते हैं। और अब कढ़ाई में हम लेंगे ऑयल। ये गर्म हो चुका है। इसमें हम डाल देंगे तैयार किया हुआ मसाला जो हमने पहले से अलग रख रखा था। इसमें हम मिला देते हैं लगभग एक चौथाई चम्मच हल्दी, जिससे इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो मैं इसमें हल्दी डाल देती हूँ और इसे मिक्स कर लेती हूँ। साथ ही में हमने जो मिर्ची कुटी हुई अलग रखी थी वो भी हम इसमें मिला लेंगे। ये मैंने मिर्ची इसमें डाल दी है, इसे भी मिक्स कर लेती हूँ। और ये बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसाले के फ्राई होने की। बस अब जब राई के तड़कने की आवाज़ आने लगे उस टाइम हम पोहे का जो हमने मिक्सचर अलग रख रखा है उसे इसमें मिक्स कर देंगे। तो मैंने ये पूरा मिक्स इसमें मिला दिया है। इसी स्टेज पे हमको गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है। अब गैस बिल्कुल ऑन नहीं करना है और इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं ताकि सारा मसाला चिवड़े में अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें मिलाएंगे एक चम्मच हल्दी ताकि इसमें अच्छा सा कलर आए। हल्दी वैसे भी बहुत अच्छी होती है, बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं हल्दी के। और साथ ही में मैंने इसमें मिला ली है तीन चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, जितना तीखा आपको पसंद हो उतनी मिर्च मिला लीजिए। और अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नमक। नमक भी स्वाद अनुसार इसमें मिक्स कर दें और अब फिर पूरे चिवड़े को अच्छे से मिला लीजिए। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम चिवड़े को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। Chiwda जब ठंडा हो जाए, अब हम इसके अंदर मिलाएंगे सिट्रिक एसिड। मैंने लगभग डेढ़ चम्मच सिट्रिक एसिड इसमें मिलाया है। इससे एक बहुत ही अच्छा खट्टा टेस्ट आता है चिवड़े में। और अब हम इसके अंदर मिला देंगे शक्कर। आप चीनी ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं और चीनी का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। लगभग तीन चम्मच चीनी मैंने इसमें डाली है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। Chiwda बिल्कुल ठंडा होने के बाद ही हम चीनी और सिट्रिक एसिड इसमें मिलाएंगे। अब मैंने चिवड़े को निकाल लिया है एक डब्बे में और इसमें हम डालेंगे रोस्टेड चना दाल, जिसे डालिया भी कहते हैं। ये बहुत इजीली जनरल स्टोर पे अवेलेबल होता है, लेकिन मेरे पास अभी लॉकडाउन में अवेलेबल नहीं था तो मैंने इसे घर पर ही बनाया है। रॉ चना दाल से, कच्ची चना दाल से रोस्टेड चना दाल हम घर में ही आसानी से बना सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, जिससे आप बहुत ही इजीली इसे घर पर बना सकते हैं।
इसमें हमने जो भी मसाले डाले हैं, जैसे अजवाइन, सफ़ेद तिल, सौंफ, इन सब का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और भी जैसे हमने नारियल डाला है, इसमें करी लीव्स डाले हैं, ये सब चीज़ें डालने से Chiwda बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, देखना ही Chiwda बहुत अच्छा बनेगा।
तो ये हमारा क्रिस्पी क्रंची Chiwda तैयार है। इसे आप कम से कम एक मंथ के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत ही हल्का फुल्का अच्छा नाश्ता है, सभी को पसंद आता है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो मैं मिलती हूँ अब आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।